भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित राजस्थान के सरहदी जिले श्री गंगानगर में सीमा पार pakistan में बैठे मादक पदार्थों के अंतर्राष्ट्रीय तस्करों के द्वारा एक बार फिर ड्रोन के जरिए हेरोइन की खेप भारतीय सीमा में उतारी गई। सीमा सुरक्षा बल और पुलिस के पास इनपुट्स थे कि सीमा पार pakistan से हेरोइन की डिलीवरी होनी है। ऐसे में सीमा सुरक्षा बल और पुलिस के द्वारा संयुक्त रूप से नाकाबंदी की गई और सीमा पार pakistan से आई हेरोइन की डिलीवरी लेकर वापस लौट रहे एक तस्कर को पुलिस और बीएसएफ ने धर दबोचा। उस तस्कर से मिले इनपुट के आधार पर समीजा कोठी थाना क्षेत्र में पुलिस और बीएसएफ ने नाकाबंदी करते हुए दो अन्य तस्करों को भी धर दबोचा। हालांकि इस दौरान एक तस्कर मौके से भागने में कामयाब रहा और तीन तस्कर श्री गंगानगर पुलिस और बीएसएफ के हत्थे चढ़ गए। प्रारंभिक पूछताछ में तीनों तस्करों से मालूम चला है कि ये तीनों तस्कर लॉरेंस बिश्नोई गैंग के सक्रिय सदस्य सुनील यादव के इशारे पर सीमा पार pakistan से आई हेरोइन की डिलीवरी लेने राजस्थान आए थे। वहीं पुलिस ने संभावना जताई है कि सीमा पार बैठे पाकिस्तानी तस्करों से न केवल मादक पदार्थों की डिलीवरी ली जा रही है, बल्कि अवैध हथियारों की खेप भी pakistan से मंगवाई जा रही है। पुलिस पूरे मामले की पड़ताल में जुट गई है।
देखिए, कल बीएसएफ और पुलिस की जॉइंट नाकाबंदी की गई थी और इस जॉइंट नाकाबंदी में 3 आरोपियों को पकड़ा गया है और उनके पास से लगभग 12 किलो हेरोइन पकड़ी गई है। और इसमें अभी तक के इन्वेस्टिगेशन से ये बात सामने आई है कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग का जो सदस्य है सुनील यादव, वो इस पूरे रैकेट को चला रहा था। ये भी संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता कि pakistan की जो कुछ एजेंसीज है उससे मिलकर लॉरेंस गैंग भारत में इस प्रकार की तस्करी कर रही है और न केवल वो नशे का सप्लाई करके अपना इनकम करके लोगों की जान ले रहे हैं, बल्कि उसके साथ साथ हथियार भी लाकर एक दहशत का माहौल इस देश में बना रहे हैं।
ये हेरोइन सर कब रात को डिलीवर हुई थी?
ये रात को ही डिलीवरी।
ओके, किसी के फरार होने के भी इनपुट से?
3 आरोपी इसमें गिरफ्तार किए गए हैं, एक आरोपी मौके से फरार हुआ है।
ठीक है।